हे फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मकई की बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही इजी स्टाइल से रोटी। जिनको मकई की रोटी बनानी लगती है बहुत ही मुश्किल, तो उसके लिए पहले ये वीडियो देख लें तो सबके लिए आसान हो जाएंगी। जिनको नहीं बनानी आती वो इस वीडियो को देखकर बड़ी खुशी से बनाएंगे। आइए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने एक पैन में ढाई कप पानी के डाल लिए, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स डाल लिया, खूब सारा हरा धनिया डाल दिया, थोड़ी सी मूली को कस के डाल दिया मैंने। हमें इन्हें एक बॉयल आने देंगे। हाफ टी स्पून नमक डाल दिया। अब इन्हें अच्छे से बॉयल आ गया है। अब ढाई कप पानी डाला है तो इसमें चार कप हम मकई के आटे के डाल देंगे। इसमें बिल्कुल भी हम आटा या सूजी वगैरह नहीं डालेंगे, सिर्फ मकई का आटा ही डालेंगे। इसे अच्छे से एक बार मिक्स करके गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी है। एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया हमने इसे। अब इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम ढक कर रख देंगे। अब इसे हमने ढक दिया। पंद्रह मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे हम। पंद्रह मिनट के बाद इसे ढक्कन हटाकर हम एक बड़ी परात में डाल लेंगे इसे। ये अभी भी गर्म ही है, इसे गरम गरम को ही हमने मैश करना है। अगर ठंडा हो गया तो ये मिक्स नहीं होगा। अगर हमारा हाथ नहीं लग रहा तो हम एक कटोरी से लेकर उसकी बैक से इसे ऐसे थोड़ा सा चिकना कर लेंगे, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अब हम इसे हाथ से ही कर लेते हैं। इसे पाँच से सात मिनट के लिए इसे अच्छे से मसलेंगे ताकि ये मुलायम हो जाए और अच्छे से बाइंड हो जाए ये। इस तरह अगर मकई की रोटी बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी बनती है। इसके लिए हमें चकल बेलने के ऊपर ही बना लेंगे। इसे पाँच मिनट हो गए हैं हमें हाथ से मसलते हुए। एक चम्मच हमने घी का डाल दिया। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, देखने में ही पता चल रहा होगा कितना मुलायम हो गया जी मकई का आटा। हमने इसमें ऊपर से बिल्कुल भी पानी नहीं डाला। वैसे तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती, अगर आप लोगों को अभी भी हार्ड लग रहा है तो एक दो चम्मच पानी के डाल सकते हो। अब इसके हम लोइयाँ बना लेते हैं। इसे जितना भी पतला बनाना हो उतना ही पतला बन जाएगा परांठा।
आप छोटी लोइयाँ भी ले सकते हैं, बड़ी भी बना सकते हैं। इस तरह हम सारे आटे की बना सकते हैं एक ही बार में। अब इसे हम मकई का सूखा आटा लगाकर बेलने के ऊपर बेलने से बेल लेंगे। जैसे हम सिंपल आटे की रोटी बेलते हैं, इसी तरह से बहुत आराम से ये रोटी बेल जाती है, कहीं भी चिपकती नहीं है और जितनी भी इसे पतली बनाना चाहते हैं पतली बन जाएगी ये। नहीं तो मकई की रोटी थोड़ी मोटी बनती है। इस तरह हम सभी रोटियाँ एक साथ भी बेल कर रख सकते हैं। ऐसे ही हम बाकी की रोटियाँ भी बेल लेंगे। देखिए कितने आराम से रोटी बेल रही है। अगर कहीं लगे तो थोड़ा सा चिपक रहा है तो सूखा आटा और डाल सकते हैं हम। ये हमारी एक रोटी और बेल गई है। अब हम अपने तवे को गर्म करके उसके ऊपर रोटी को डाल देंगे। दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे पलट पलट कर। इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगाएंगे, जिससे ये परांठे की तरह बन जाएगी। इस तरह हम मकई की रोटी बनाएंगे तो बहुत ही सॉफ्ट बनती है और हम इसे कहीं भी टिफ़िन में पैक करके भी ले जा सकते हैं। ये बिल्कुल भी सूखेगी नहीं और ना ही हार्ड होएगी। आपको देखने में ही पता चल रहा होगा कितनी सॉफ्ट रोटी बनी है। इसे बनाकर हम दो तीन घंटे के लिए रख भी सकते हैं। हमने कहीं जाना हो तो घर में बच्चों के लिए ऐसे बनाकर हम टिफ़िन में रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी रखी हुई हार्ड नहीं होंगी। एक बार इस, इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई करें। इसे हम दही और मक्खन के साथ सर्व कर रहे हैं। ये देखिए, देखने में ही पता चलेगा आपको कितनी सॉफ्ट बनी है। इसे कितना भी इकट्ठा कर लें तो भी ये सॉफ्ट ही दिख रही है। अगर आप सबको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे फिर एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप भी बनाएं और एंजॉय करें। Thank you for watching. Bye bye.